नमस्ते विद्यार्थियों, अंतर्जाल के माध्यम से संचालित स्नातक प्रथम वर्ष के द्वितीय प्रश्न पत्र की ऑनलाइन कक्षा में मैं डॉक्टर कौशल किशोर गोठवाल आप समस्त विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपको सर्वविदित है कि हम हितोपदेश नामक ग्रंथ का अध्ययन कर रहे हैं। हितोपदेश के अंतर्गत हम द्वितीय कथा कर चुके हैं आरंभ, जिसमें सिंह और पथिक की कथा है। यहाँ पर जब पथिक कंगन लेने के लिए, सोने का कंगन लेने के लिए स्नान करके, स्नान करने के लिए और सोने का कंगन प्राप्त करने के लिए जैसे ही तालाब में प्रविष्ट होता है तो उसे वह गहरे कीचड़ में फंस जाता है और बाघ के द्वारा पकड़ लिया जाता है। और ऐसे समय वह अपने जो है, अपने मन में विचार करता है कि मैं, मुझे हिंसक पशु पर विश्वास नहीं करना चाहिए था। इस प्रकार की बातें हमने पढ़ी है। अब कुछ श्लोक यहाँ पर चल रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए अगला श्लोक पढ़ रहे हैं। अवशेंद्रिय चित्तानाम हंति स्ना, हस्ति स्नानमिव क्रिया। अव अवशेंद्रिय चित्तानाम हस्ति स्नानमिव क्रिया दुर्भगाभरण प्रायो ज्ञानम भारः क्रियां विना। वापस से देखेंगे, अवशेंद्रिय चित्तानाम हस्ति स्नानमिव क्रिया दुर्भगाभरण प्रायो ज्ञानम भारः क्रियां विना। तात्पर्य क्या है? जिनकी इंद्रियां और चित्त जिनके वश में नहीं है, यानी जिस व्यक्ति की इंद्रियां और चित्त यानी मन उन उसके वश में नहीं है, उनकी कार्य प्रणाली हाथी के स्नान की तरह व्यर्थ ही होती है। तात्पर्य क्या है? जिस व्यक्ति के, जिन व्यक्तियों के इंद्रियां और मन जिनके वश में नियंत्रण में नहीं है, उनकी वे उनके द्वारा किए गए कोई भी कार्यों की प्रणाली जो है हाथी के स्नान के समान, हस्ती स्नानमेव व्यर्थ, उनके स्नान के समान उनकी क्रिया व्यर्थ ही होती है। जैसे उदाहरण दिया, दुष्टा एवं कुल्टा स्त्री के आभरण यानी आभूषण, आभरण मतलब आभूषण, दुष्टा एवं कुल्टा स्त्री के आभूषण जो है उसकी तरह उनका ज्ञान भी यानी उनकी विद्या भी बिना आचरण के बोझ, बोझे के समान, बोझा के समान ही होती है। यदि हमने ज्ञान प्राप्त किया है और उस ज्ञान प्राप्त करने के बाद भी हम उसको आचरण में नहीं लाएँगे तो वह विद्या बिना आचरण के, बिना उसका प्रयोग किए वह भोजे, बोझे के समान भारी भार ढोने मात्र वाली विद्या है। इसीलिए यहाँ पर अंतिम पंक्ति में ये कहा गया था, दुर्भगाभरण प्रायो ज्ञानम भारः क्रियाम विना। यानी तात्पर्य क्या हुआ, जिनकी इंद्रियाँ और जिनके मन उनके वश में नहीं होते हैं, उनकी कार्य प्रणाली हाथी के स्नान के समान व्यर्थ होती है। जिस प्रकार दुष्ट एवं कुल्टा स्त्री के आभूषण जो होते हैं, उनके आभूषणों की तरह उनका जो ज्ञान होता है, उनकी विद्या जो होती है, वह बिना आचरण के उनके लिए वह विद्या बोझे के समान यानी भार के समान होती है। ये बताना इस श्लोक का मंतव्य है। अवशेन्द्रिय चित्तानाम अजितेन्द्रिया हृदयानाम जनानाम क्रिया कर्म आचरणम एव हस्ति स्नानमेव गज स्नानम यथा व्यर्थमेव दुर्भागाभरण प्रायः दुःशीला आभूषणावत् ज्ञानम विद्या क्रियाम आचरणेन विना भारः यानी केवलम आयासकरम अस्ति, केवलम आयासकरम अस्ति। ये यहाँ पर बताना इसका प्रयोजन है। अवशेन्द्रिय चित्तानाम का मतलब है न वशानि इंद्रियाणि च तत् चित्तम च येषां ते बहुव्रीहि तेषां। हस्ति स्नानम हस्तीनाम स्नानम षष्ठी तत्पुरुष दुर्भगाभरण प्रायो दुर्भगायाः आभरणवत इति भारः भ्री प्लस घय प्रत्यय। तन्मया तो इसलिए मैंने मया भद्रम कृतम, इसीलिए मैंने अच्छा तन तन्मया भद्रम न कृतम, इसीलिए मैंने यह अच्छा नहीं किया। मैंने अच्छा नहीं किया जो इस हिंसक पशु पर विश्वास कर लिया। ये यहाँ पर पथिक को जब बाघ पकड़ लेता है तो वह प्राणों का उसका संकट आ जाता है, तो वह अपने मन में विचार कर रहा है मरने से पहले। तन्मया भद्रम न कृतम यदत्र मारात्मके विश्वासः कृतः तथा तथा ही उक्तम। तात्पर्य क्या है, वह यहाँ पर ये बता रहे हैं, इसलिए मैंने अच्छा नहीं किया जो इस हिंसक व्याघ्र हिंसक व्याघ्र पशु पर विश्वास कर लिया, जैसा कि कहा गया है। जैसा कि क्या कहा गया है, किन पर विश्वास नहीं करना चाहिए, यहाँ पर एक श्लोक के माध्यम से पथिक जी बता रहे हैं। अब पथिक जी क्या कह रहे हैं सुनिए। हाँ, पथिक का कथन इस श्लोक में है, नदी नाम शस्त्राणाम नदीनाम शस्त्राणाम पाणिनाम नखीनाम शृंगाणाम तथा विश्वासो नैव कर्तव्य है स्त्रीषु राजकुलेषु च। किन किन पर विश्वास नहीं करना चाहिए? वापस से, नदी नाम शस्त्र पाणि नाम, नदी नाम शस्त्र पाणि नाम नखी नाम श्रृंगाणाम तथा।
विश्वासो नैव कर्तव्यः स्त्रीषु राजकुलेषु च। देखिए किन किन पर विश्वास नहीं करना चाहिए। सबसे पहले कहा नदी नाम, यानी नदियों का। दूसरा, हाथ में शस्त्र धारण करने वालों पर। पहले तो नदी नाले इत्यादि तालाब वाले उन पर विश्वास नहीं करने चाहिए, यानी बहते हुए पानी पर विश्वास नहीं करना चाहिए, जैसे नदियाँ। नदियों पर विश्वास नहीं करना चाहिए, कभी भी उसका पानी बहाव आ जाएगा तेज तो वो बहाकर भी इंसान को ले जा सकता है। तो नदी नाम, दूसरा शस्त्र पाणी नाम, जिनके हाथ में शस्त्र रहते हैं, ऐसे पुरुषों का भी विश्वास नहीं करना चाहिए। पता नहीं किस पर कब हथियार उठाकर वार कर दे। बड़े नाखूनों वाले पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए। बड़े नाखूनों वाले जो जीव होते हैं, जो अपने बड़े बड़े नाखून होते हैं कई पशु पक्षियों, कई पशु पशुओं के, उन पर भी नखी नाम, उन पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए, कब चोट पहुंचा दे। और श्रृंगी नाम, और जिनके सींग होते हैं ना, उन सींग वालों पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए, सींग वाले पशुओं पर भी। और नहीं करना चाहिए। इसी प्रकार स्त्रियों पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए। और राजकुल राजकुल वालों का मतलब जो राजा के संपर्क में रहने, राज सभा में रहने वाले सभासदों पर इत्यादि लोगों पर, जो राजों, राजा के कृपा पात्र लोग होते हैं, उन पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए, क्योंकि कभी भी वो संकट में डाल सकते हैं। स्त्रियों के कारण हमारे यहाँ बहुत सी लड़ाइयाँ लड़ी गई है, तो स्त्रियाँ भी जो है उन पर भी विश्वास नहीं करना चाहिए। इस प्रकार की बातें प्राचीन श्लोक में हमारे को प्राप्त होती है, जो कि हितोपदेश नामक ग्रंथ है। तो यहाँ पर ये कहा गया है, एक बार श्लोक वापस से बता देता हूँ। नदी नाम शस्त्रपाणी नाम नखी नाम श्रृंगी नाम तथा विश्वासो नैव कर्तव्य स्त्रीषु राजकुलेषु च। तात्पर्य क्या हुआ? नदियों का, हाथ में शस्त्र रखने वालों का, पुरुषों का, बड़े नाखून वाले जीवों का और सींग वालों का विश्वास नहीं करना चाहिए। इसी प्रकार स्त्रियों और राजकुल वाले पुरुषों का भी विश्वास नहीं करना चाहिए। तात्पर्य क्या हुआ? यथा नदीनाम सरितानाम शस्त्रपाणीनाम शस्त्रं पाणौ येषां तेषां शस्त्रग्राहीणां जनानां नखीनां नखवतां शृंगिणां विषाणवतां च विश्वासः प्रत्ययः नैव नहि कापि कर्तव्यः विधेयः तथा तेनैव प्रकारेण स्त्रीषु नारीषु च राजकुलेषु नृपवंशोद्भवेषु राजपुरुषेषु वा विश्वासो न कर्तव्यः इति भावः।
ये यहाँ पर कहा गया है। अब देखिए शस्त्र पाणी नाम शस्त्रम पाणौ येषां ते बहुव्रीहि तेषां शस्त्र पाणी नाम। अगला है नखी नाम नखाः सन्ति यस्य स बहुव्रीहि तेषां नखीनाम। श्रृंगीणाम श्रृंगमस्ति येषां तेषां। इसलिए राजकुलेषु राज्ञां कुलानि षष्ठी तत्पुरुष तेषु कर्तव्यः क्री धातु और तव्यत प्रत्यय। अब आगे देखिए अगला श्लोक। अपरम च और भी सर्वस्य ही परीक्ष्यन्ते स्वभावा नेतरे गुणाः। आगे अतीत अतीत्य ही गुणान धर्म अतीत्य ही गुणान सर्वान स्वभावो मूर्धनि वर्तते। देखिए, कभी भी किसी के स्वभाव को परिवर्तित नहीं किया जा सकता, ये बताना इस श्लोक का मूल मंतव्य है, क्योंकि हमारे यहाँ पर ऐसा कहा गया है जिसका जो स्वभाव है वो कभी बदलता नहीं है। जिस प्रकार गाय का दूध मीठा ही होता है तो वह मीठा ही रहेगा स्वभाव से ही, तो प्रकृति से। तो यहाँ पर बताया सर्वस्य ही परीक्ष्यन्ते स्वभावाः नेतरे गुणाः अतीत्य ही गुणान सर्वान स्वभावो मूर्धनि वर्तते। तात्पर्य है, क्या कहा गया, सबकी परीक्षा स्वभाव से ही की जाती है। स्वभाव से ही हम किसी की परीक्षा कर सकते हैं, जांच कर सकते हैं, किसी की परि, किसी व्यक्ति की या वस्तु की किसी भी चीज की परख, किसी भी व्यक्ति की परख स्वभाव के द्वारा ही की जाती है, न कि गुणों से। नेतरे गुणा, गुणों से नहीं, क्योंकि स्वभाव सब गुणों को दबाकर सर्वान गुणान अतीत्य, सभी गुणों को दबाकर जो स्वभाव होता है, मूर्धनि तिष्ठति, यानी सिर पर चढ़कर बैठता है, यानी स्वभाव जो होता है वो कभी बदलता नहीं है। अतीत्य ही गुणान सर्वान, सभी गुणों को दबाकर स्वभावो मूर्धनि वर्तते, स्वभाव व्यक्ति के माथे पर ही विराजमान रहता है। मूर्धनि यानी मूर्धा मतलब मस्तक पर विराजमान रहता है। जैसा कि आप जानते हैं, पयः पानम भुजंगानाम केवलो विषवर्धनम प्रकोपाय नहीं शांतये। कहने का मतलब है उपदेशों को मूर्ख उपदेशों को जो है मूर्ख देना किसके समान है? पयः पानम भुजंगानाम केवलम विषवर्धनम। सांप को दूध पिलाने से वो डांसना नहीं छोड़ता, वो क्या होता है? नाम केवलम विषवर्धनम, केवल उसका विष ही बढ़ता है, कम नहीं होता। इसीलिए यहाँ पर कहा गया है, क्या कहा गया है कि सब गुणों की परीक्षा जो है, सभी व्यक्ति की परीक्षा स्वभाव से होती है, गुणों से नहीं होती है, न कि गुणों से। नेत्रे गुणा न इतरे गुणा, क्योंकि स्वभाव सब गुणों को दबाकर व्यक्ति के मस्तक पर चढ़कर बैठ जाता है, विराजमान हो जाता है। सर्वस्य सकलस्य जनस्य स्वभावाः प्रकृत्यः हि निश्चयेन परीक्ष्यन्ते, सम्यग विलोक्यन्ते। इतरे अन्ये गुणाः दायादाक्षिण्यादि न न हि परीक्ष्यन्ते हि यतः स्वभावः प्रकृतिः सर्वान् सकलान् गुणान् दयादाक्षिण्यादीन् अतीत्य अतिक्रम्य मूर्धनि सर्वोपरि मस्तके वर्तते तिष्ठति इति शेषः। परीक्षन्ते परि उपसर्ग ईक्ष धातु और कर्मणि लट। यहाँ पर परि उपसर्ग ईक्ष धातु पर आत्मनिपदी लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन परीक्षन्ते। फिर आगे अतीत्य, अति उपसर्ग इण धातु और ल्यप प्रत्यय मूर्धनि शिरसि शीर्ष स्थाने आधार विवक्षायाम सप्तमी। यहाँ पर आ, क्या आएगा यहाँ पर? मूर्धनि, मूर्धा में सप्तमी विभक्ति एक वचन। वर्तते वृत धातु लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन। अन्यच्च और भी सही गगन विहारी कलमश ध्वंसकारी दश शतकर धारी ज्योतिषाम मध्यचारी विधुरपि विधियोगाद ग्रस्यते राहुणासौ लिखितमपि ललाटे लिखितमपि ललाटे कः प्रोज्झितुम प्रोज्झितुम कः समर्थः। ये बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक यहाँ पर हमारे सामने उपस्थित हुआ है। इस श्लोक को आप देखेंगे वापस से। स ही गगन विहारी कलमश ध्वंसकारी दश शत करधारी ज्योतिषाम मध्यचारी विधुरपि विधियोगात ग्रस्यते राहु राहुणा सौ लिखितमपि ललाटे लिखितमपि ललाटे प्रोज्झितुम कह समर्थः। यहाँ पर यह बताया गया है, बात यह है कि जो चंद्रमा आकाश में विचरण करने वाला है, पाप या अंधकार को नष्ट करने वाला है, हजारों किरणों को धारण करने वाला है तथा नक्षत्रों के नक्षत्रों के मध्य में विचरण करने वाला है, वह भी दैव योग से, दुर्भाग्य से राहुणा, राहु के द्वारा ग्रसा जाता है। अतः वस्तुतः हम ये कह सकते हैं कि ललाट यानी भाग्य में जो लिखे हुए को कौन मिटा सकता है, अर्थात कोई नहीं बदल सकता। देखिए वापस से, सही गगन विहारी, गगन में विचरण करने वाला, कलमश ध्वंसकारी यानी अंधकार को, पाप को, नष्ट को दूर करने वाला, दश शत करधारी यानी दश शत हजारों किरणों वाला, ज्योतिषाम मध्यचारी, नक्षत्रों के मध्य में विचरण करने वाला कौन? ये सारी विशेषता किसके? विधुरपि, यानी चंद्रमा भी, विधि योगात, भाग्य के प्रभाव से ग्रस्यते, ग्रसा जाता है। किसके ऊपर, किसके द्वारा ग्रसा जाता है? राहुणा, राहु के द्वारा ग्रसा जाता है। इसीलिए लिखितमपि ललाटे, हमारे मस्तक पर जो विधाता ने लिख दिया, प्रोज्झितुम कह समर्थ है, उसे मिटाने में कोई कौन समर्थ है? अर्थात कोई भी समर्थ नहीं है। समय आने पर बड़े बड़े मनुष्यों के ऊपर भी संकट आ जाता है, क्योंकि उनका भाग्य में वह लिखा होता है। जो हमारे भाग्य में लिखा होता है वो कभी भी मिट नहीं सकता। ये यहाँ पर बता रहे हैं, वापस से देख लीजिए। जो चंद्रमा आकाश में विचरण करने वाला है, पाप या अंधकार को नष्ट करने वाला है, हजारों किरणों को धारण करने वाला है, नक्षत्रों के मध्य में विचरण करने वाला है, और वह भी दैवयोग से राहु के द्वारा ग्रसा ग्रसा जाता है। वस्तुतः ललाट यानी भाग्य में लिखे हुए को कौन मिटा सकता है। यहाँ पर सह विधु गगन विहारी आकाशचारी कल्मष ध्वंसकारी यानी कल्मषणाम पापनाशनम कल्मषाणाम पापम पापना पाप नामांधतमसाम क्षयकारी दश शत करधारी सहस्र किरणधारी ज्योतिषाम नक्षत्राणाम मध्यचारी मध्ये चर चरणी मध्ये चरणशील ही निश्चयेन अस्ति। असौ एवं विधः विधुः चंद्रमा चंद्रमसोऽपि विधियोगात दैवयोगात राहुणा एतन्नामक राक्षसेन ग्रस्यते, यानी पर्वणि ग्रस्यो ग्रस्तो भवति ही ललाटे भाले भाग्ये वा लिखितं विधात्रा अंकितमपि प्रोज्झितुं प्रक्षालयितुं कः समर्थः कः शक्तः न कोऽपि इत्यर्थः। गगनविहारी गगने विहर विहरितुं शीलं यस्य सः, गगने विहर्तुं शीलं यस्य सः बहुव्रीहि वी उपसर्ग हरि धातु और णिनि प्रत्यय। कल्मष ध्वंसकारी कल्मषाणां ध्वंसं करोति इति ताच्छील्ये णिनि प्रत्यय। दश कर दश शत करधारी दश शतानि करान धारयति इति ताच्छील्ये णिनि। ग्रस्यते ग्रस धातु लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन और विधि योगात विधेह योग षष्ठी तत्पुरुष तस्मात् प्रोज्झितुम प्र उपसर्ग उज धातु और तुमुन प्रत्यय। लिखितम लिख धातु कृत प्रत्यय। मालिनी छंद, प्रस्तुत श्लोक में मालिनी छंद का प्रयोग किया गया है। लक्षण है न न म य य युतेयम मालिनी भोगी लोकैः, जिसके प्रत्येक चरण में नगण नगण, मगण, यगण यगण के क्रम से पंद्रह वर्ण होते हैं। और यति कहाँ पर होती है? मालिनी भोगी लोकई ही आठ और सात वर्णों पर यति होती है। वहाँ मालिनी छंद होता है। यहाँ पर हम समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम अगला श्लोक करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।